राम राम दोस्तों, haryana CHUNAV आखिरी पड़ाव पर है और आज की रात जो है वो कयामत की रात है। चुनाव प्रचार में जितनी मेहनत पार्टियों ने, कैंडिडेटों ने करनी थी वो कर ली है और आज की रात की मेहनत जो है वो अलग दिशा देवेगी। लेकिन कल आखिरी प्रचार का दिन था और उस दिन एक एपिसोड ऐसा हुआ है जो पूरे haryana ने चौंका देवा है और सबसे ज़्यादा चौंकाने वाली बात थी वो BJP के लिए, क्योंकि Ashok Tanwar जो BJP में थे कई पार्टियों में घूम के, वो वापस जो है कल चुनाव प्रचार के आखिरी दिन Congress का हाथ जो है वो थाम ले हुए हैं और वो हाथ थामे भी हैं तो महेंद्रगढ़ में RAHUL GANDHI की रैली में और भूपेंद्र सिंह हुड्डा खुद उनने Congress का पट्टा जो है वो पहरावे हैं। तो अब जिस दौर में BJP हावी हो रही थी Congress के ऊपर कि दलितों का कोई मतलब हिमायती नहीं है Congress में, दलितों के लिए कोई सम्मान नहीं है, अ, KUMARI SHELJA ने लेकर जिस तरीके का वो एपिसोड होया उसने लेकर पूरा टारगेट कर रही थी, इसे में अचानक से BJP ने होया इस नुकसान, जो ये नुकसान होया है इसका के असर चुनाव पर पड़ने वाला है, Ashok Tanwar के आने का के असर पड़ने वाला है, और असल में दलितों की राजनीति पर बात करें, दलितों के मुद्दे पर बात करें तो BJP और Congress ने किस तरीके से स्टैंड लिया है वो सारी बातचीत करेंगे। मेरे साथ AVINASH SAINI जी हैं, वरिष्ठ पत्रकार हैं, आदरणीय हमारे, तो बातचीत इनसे करेंगे। मैं हूं आपका विक्की बैरागी, ना किसी का दुश्मन ना किसी का सागी। और शुरुआत करें सर, नमस्कार, राम राम
जी। राम राम और सारे दर्शकों ने राम राम।
सर। पाँच साल पांच ठिकाने बदल के हैं, एक बार फिर उल्टे घर पहुंचे हैं, Congress में पहुंचे हैं Ashok Tanwar।
हम्म
तो इस एपिसोड तय शुरुआत का तो एक वैसे आप अपना जो रुझान है, र-, राय है वो आप दो कि इस चुनाव पर कितना असर पड़ने वाला है।
हम्म देखो, ये चुनाव पहले दिन से ही ये दलित मुद्दों के आसपास ही घूम रहा था।
हम्म,
प्रधानमंत्री नरेंद्र modi जब haryana में आते हैं, कुरुक्षेत्र में पहली जनसभा को वो संबोधित करते हैं, तो वहीं से वो दलित एजेंडे को ओपन करते हैं, हैं और वो ये दिखाते हैं कि जो दलित्स हैं उनके साथ Congress में कहीं पे भी वो किसी भी स्टेट में है, न्याय नहीं हो रहा Congress के उसमें। और ख़ास तौर पे जो आरक्षण का मुद्दा है, दलित आरक्षण का मुद्दा है, उस पे उन्होंने सवालिया चिन्ह लगाया कि जो Congress के नेता रहे हैं शुरू से लेके आज तक, वो आरक्षण के हक में नहीं रहे।
हम्म, हम्म, हम्म,
क्योंकि पिछले लोकसभा चुनाव में RAHUL GANDHI ने ये दलित एजेंडा बहुत ही, बहुत ही स्ट्रॉन्ग तरीके से उठाया था। संविधान की प्रति लेके वो पूरे देश में घूमे थे और इसकी शुरुआत उन्होंने भारत जोड़ो यात्रा से कर दी थी।
हम्म।
भारत जोड़ो यात्रा, उसके बाद भारत न्याय यात्रा जो उन्होंने निकाली, और फिर वो जब लोकसभा के लिए कैंपेनिंग में जुटे तो उन्होंने यही लोगों के सामने रखा था कि BJP अगर आ जाती है, जो 400 पार का नारा BJP का था कि अगर ये 400 लेते हैं तो 400 इसीलिए लेना चाह रहे हैं ताकि जो संविधान जो है वो उस पे हमला होगा और संविधान को निरस्त कर दिया जाएगा, और जो गरीब दलित वंचित तबके हैं समाज के, जिन तक अभी तक भी आज़ादी का पूरा सुख नहीं पहुंचा है, उसका फायदा नहीं पहुंचा है, उनके लिए कुछ नहीं बचेगा, क्योंकि उनके लिए सारी ताकत तो संविधान में है।
हम्म।
संविधान ने उनको ताकत दे रखी है और वो ताकत भी उनके पास नहीं बचेगी तो उनके लिए कुछ भी आधार नहीं बचेगा। और इसका असर पड़ा था। इसी की काट प्रधानमंत्री नरेंद्र modi ने कुरुक्षेत्र में शुरू की थी और बाद में जो BJP के नेता हैं उन्होंने इसी लाइन पे जो मुद्दों को कंसोलिडेट करने की कोशिश की। खास तौर पे RAHUL GANDHI का जो अमेरिका में एक बयान था कि उनसे पूछा गया कि भाई आप Congress आरक्षण के बारे में क्या सोचती है, तो उन्होंने कहा कि जब सम, समाज में समानता आ जाएगी, पूरी तरह से समानता आ जाएगी, जिसकी कि अभी कोई उम्मीद दिखाई नहीं दे रही, जब वो समानता आ जाएगी उसके बाद Congress सोच सकती है कि आरक्षण खत्म किया जाए।
हम्म। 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 खत्म किया जाए।
तो ये बहुत पॉजिटिव लाइन थी, लेकिन BJP ने इसका जो प्रचार किया वो बहुत नेगेटिव तरीके से किया, वो हाँ उसी तरह से किया।
उस वो वो आधी लाइन काट के जो उनकी पुरानी आदत है। <laughs>
तो उससे ये दिख गया था कि BJP दलित एजेंडे को haryana में लगातार उठाने वाली है और उसके हाथ में वो कहते हैं कि एक छिक्का टूट गया, वो शैलजा वाला प्रकरण उनके सामने आया, तो उससे उनको बहुत ज़्यादा और बात करने का मौका मिला।
हम्म। हाँ। हम्म।
और लगभग सारे BJP के नेता और BJP के साथ साथ बीएसपी को ले लें, एएसपी को ले लें, इनेलो को ले लें, जजपा को ले लें, जितने भी Congress वर्सेस थे उन सब ने शैलजा वाले मुद्दे को बहुत ही उठाया अपने तरीके से, अपनी अपनी जगह से उठाया।
हम्म। जजपा को ले लें। हम्म।
और ऐसा लगा कि जैसे वो शैलजा के बहुत ज़्यादा हितैषी हैं, दलितों के बहुत ज़्यादा हितैषी हैं, और इसलिए ये मुद्दा और ज़्यादा Congress के लिए मुश्किल में आया। लेकिन जैसे ही RAHUL GANDHI की एंट्री haryana में होती है, उन्होंने आते ही सिनेरियो को बदल दिया, समीकरण चेंज हो गए।
हम्म।
उन्होंने शैलजा के, शैलजा जो Congress के लिए फायदा कर सकती थी शुरू से लेके आखिरी तक प्रचार करते हुए, उससे ज्यादा फायदा उन्होंने शैलजा से ले लिया।
हम्म।
जो दस दिन की चुप्पी और दस दिन की चुप्पी के बाद शैलजा का जो उठाव आया है, जो मंचों पे शैलजा को बराबर में भूपेंद्र सिंह हुड्डा के साथ खड़ा किया गया, उनके हाथ मिलवाए गए और RAHUL GANDHI ने अपनी शुरुआत जो की असंध से की, जो शैलजा के समर्थक हैं वहाँ से शुरुआत की और उसके बाद फिर बरवाड़ा गए जहाँ पे भूपेंद्र हुड्डा के समर्थक हैं, तो बैलेंस करने की उन्होंने कोशिश की और इससे शैलजा को जो सम्मान मिला, जो जगह मिली Congress के अंदर, उससे एक मैसेज पूरे haryana में गया, खासतौर पे जो वंचित तबके हैं उनके बीच में, कि शैलजा कमज़ोर नहीं है और बहुत मजबूत होके उभरी है।
हम्म। उनके हाथ मिलवाए गए। हम्म। हम्म।
इस चीज़ को आखिरी जो वो कहते हैं आखिरी बॉल पे छक्का जो RAHUL GANDHI ने मारा, वो Ashok Tanwar को पार्टी में ज्वाइनिंग करवाते हुए उन्होंने मारा।
हम्म। <laughs> हाँ।
क्योंकि अभी आप ये देखो कि Congress में फिर भी Congress का अध्यक्ष पिछले लंबे समय से दलित चेहरा रहा है, वो Ashok Tanwar रहे हों, वो शैलजा रही हों, उसके बाद उदय भान है इस समय पे Congress haryana के अध्यक्ष है, तो कहीं पे भी आप ये नहीं दिखता कि इग्नोर है वो।
हम्म। हम्म। बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। हम्म।
ए, लेकिन BJP में आप देखो कि कोई दलित बड़ा चेहरा वो BJP की haryana की राजनीति में उभर के नहीं आया। ए, आप कटारिया साहब की बात हम कर सकते हैं, अंबाला से जो एमपी रहे, मंत्री भी रहे, उनके बाद, उनके निधन के बाद कोई बड़ा दलित चेहरा BJP में आपको दिखाई नहीं देता।
हम्म। जी।
तो लोगों को लगता है कि ये सिर्फ बात बात है और इस पे एक चेहरा आया था बड़ी मुश्किल से।
बिल्कुल, रतनलाल कटारिया के बाद आज की सिचुएशन में, मतलब आज की नहीं कहूँगा, परसों की सिचुएशन में BJP के पास जो सबसे बड़ा दलित चेहरा था Ashok Tanwar था।
हाँ। हाँ, Ashok Tanwar था। और वो Ashok Tanwar पे भी बात कर रहे थे, जब शैलजा की बात कर रहे थे तो वो Ashok Tanwar की बात भी कर रहे थे कि Ashok Tanwar के साथ भी देखो न्याय नहीं हुआ, वो भी BJP में आए, BJP ने उनको न्याय दिया, मतलब ऐसी वो उन्होंने बात की।
हाँ। हम्म। न्याय नहीं हुआ Congress में रहते। हाँ। हम्म।
लेकिन Ashok Tanwar ने जैसे ही घर वापसी की, उन्होंने कहा ये घर वापसी है, आदमी sari dunia घूम के आता है और घर वापसी होती है।
हम्म।
फिर उनसे पत्रकारों ने पूछा कि ये आपने इतनी दल में आप गए हो, फिर कैसे भरोसा किया जाए?
हम्म।
तो उन्होंने कहा कि भाई पहले मैंने और चीज़ देखी नहीं थी, तो मुझे लगता था हो सकता है इससे बेहतर वो हो, हो सकता है इससे बेहतर वो हो।
हम्म। हम्म।
जब लेकिन जब मैं गया, BJP में गया, तो मुझे पता चला वहाँ की हकीकत क्या है, वहाँ कितना सम्मान मिलता है, वहाँ क्या हालत है दलित की, तो वो मेरे को पता चली, तो मैं तो वापस आ गया,
हम्म। उन्होंने कहा कि 360 घूम के <laughs> और फिर मैं आया हूँ पूरा निचोड़ निकाल के।
आया हूँ। तो मुझे लगता है कि ये ना RAHUL GANDHI का मास्टर स्ट्रोक था, जिस RAHUL GANDHI को पिछले चुनाव में BJP ने बहुत ही डिग्रेड किया और उसको पप्पू साबित करने की कोशिश की, उन्होंने बहुत ही मैच्योर तरीके से एक बहुत ही सुलझे हुए राजनेता की तरह से व्यवहार किया। और हो सकता है मतलब ये कोई जो कल हुआ है वो कल ही नहीं हुआ है, उसकी एक पृष्ठभूमि है, वो बहुत पहले से
बिल्कुल लिखी जा चुकी।
लिखी जा चुकी थी जो पटकथा है, लेकिन वो तो कल पे मंच पे दिखी है और उसके बाद डैमेज कंट्रोल का टाइम BJP के पास नहीं बचा।
हम्म। नहीं था। बिल
असल बात यह है कि ये स्ट्रोक उस समय पे मारा गया जब डैमेज कंट्रोल के लिए समय ही नहीं बचा था।
जिस तरीके से शैलजा की नाराजगी हुई, एक बयान Congress के एक सपोर्टर की तरफ से दिया गया, उसके बाद वो तूल पकड़ा पूरे haryana में वो मामला, और शैलजा भी चुनाव प्रचार से दूर रही। तो वो ज़्यादा इस तरीके से होगी थी कि manoharlalkhattar खुद कहने लगे थे कि भाजपा में आएंगी तो स्वागत है, पूरी मतलब वो सिनेरियो तैयार कर दिया गया कि अब Congress जो है छोड़ने वाली है शैलजा। लेकिन उस दौरान एक वाकया और होया था, अनूप धानक जो jjp छोड़ के BJP की टिकट से कैंडिडेट हैं, उनके ऊपर नैना चौटाला का एक बयान था, दो मुँह सांप है अनूप तो काला नाग है, मतलब उनको रंग के ले लेके उनके ऊपर टिप्पणी करी गई, उनकी वो Congress BJP में गए उसने लेके करी गई।
हम्म, हम्म, जी,
वो भी तो एक दलित चेहरा थे और BJP के कैंडिडेट थे।
हम्म,
BJP अपने कैंडिडेट के लिए मतलब स्टैंड नहीं ले पाई दलित, अपने दलित कैंडिडेट के लिए, और दूसरी पार्टी के दूसरे के घर का जो दलित चेहरा है, दलित नाम है, उसने लेके इतनी, इतना बड़ा हवा बना दिया गया।
स्टैंड नहीं ले पाई।
यो किस तरीके की राजनीति दिखा है आपने?
देखो, एक तो बात यह है कि अनूप धानक और KUMARI SHELJA दो अलग-अलग शख्सियत है।
हम्म। हम्म।
जो जगह KUMARI SHELJA की है haryana की राजनीति में, अनूप धानक को वो जगह हासिल करने में बहुत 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 टाइम लगेगा।
हम्म।
तो इससे एक तो चीज ये आपने जो कहा, इससे ये साबित हो ही जाती है कि BJP दलितों के दुख दर्द को लेके, उनके आत्मसम्मान को लेके कितनी संवेदनशील है।
हम्म।
ये तो दिखाई दे ही जाता है ना कि उन्होंने अपने जो कैंडिडेट हैं उनके बचाव में कोई बयान किसी बड़ी नेता का हमें दिखाई नहीं दिया। तो वो संवेदनशीलता वहां भी दिखाई देती है। वो जो दोगलापन है, दो चीजें हैं कि उनके लिए उन्होंने कुछ नहीं किया, और जब हासिल करना होता है, असल में राजनीति में नेता लोग जो हैं, पार्टियां जो हैं, वो सिर्फ हासिल करने के चक्कर में रहती हैं कि किसका नफा नुकसान है।
हम्म।
अनूप के बारे में अगर हम बात करें तो उसका नुकसान नफा सिर्फ एक सीट पे है।
हम्म।
शैलजा, अगर वो शैलजा को तोड़ पाते, जैसा कि उन्होंने बहुत सारी कोशिश की, वो तो उसके दरवाजे पे खड़े रहे हैं, मतलब आ जाओ आ जाओ आ जाओ, स्वागत है स्वागत है, बिल्कुल तारीख भी डेट कर वो फिक्स कर दी थी कि 25 तारीख को KUMARI SHELJA भाजपा ज्वाइन कर ले जाएगी।
हम्म। हम्म। मतलब पटके फूल तैयार थे। हम्म। हम्म।
तो यहां तक की रणनीति उन्होंने बना रखी थी कि अगर शैलजा के मन में हल्की सी भी कोई बात हो तो वो टूट जाए।
हम्म।
और वो BJP ज्वाइन कर ले। उनको लगा कि शैलजा भी वैसे ही नेताओं में से है जैसे और नेता हैं, लेकिन मुझे लगता है कि शैलजा की जगह अलग है। वो Congress की बहुत ही डेडिकेटेड सिपाही है और जो Congress की विचारधारा है उसमें पली बढ़ी वो नेता है, तो उनका अलग मुकाम है। इसीलिए वो haryana में Congress की प्रेसिडेंट रही, पांच बार की वो एमपी हैं, छह बार की हैं बल्कि, केंद्रीय मंत्री हैं, तो उनका अलग जगह है। और उसका ही फायदा BJP लेना चाहती थी कि अगर कोई ऐसा बड़ा नेता Congress से छिटक जाए तो आपको दलित वोट हासिल हो सकते हैं, उसका फायदा आपको मिल सकता है, लेकिन वो नहीं मिला। और बाकी जो स्थिति है वो तो आपके सामने है ही।
तो Ashok Tanwar का Congress में आना और BJP से जाना, BJP के पास इकलौता दलित चेहरा था इतना बड़ा, और वो अब उनके पास नहीं है, तो अब किसी और नए चेहरे पर उन्हें उम्मीद टिकानी पड़ेगी, लेकिन उस लेवल का तो है नहीं अभी कोई उस पार्टी में अगर बात करें तो। तो ये वाला चुनाव अब BJP के लिए कितना नुकसान करके गया है अशोक का जाना, जाना जो इस चुनाव में?
देखो, अशोक का जाना बिल्कुल नुकसान करके गया है, बहुत नुकसान है। ऐसा नहीं है, लोग ये कहते हैं कि Ashok Tanwar अपना चुनाव नहीं जीत पाए थे, वो पिछला चुनाव भी नहीं जीते थे, तो उनके पीछे कितने लोग हैं। बात यह है कि दो चीज़ें हैं। पहली बात तो ये है कि एक रणनीतिक जगह होती है, मतलब चुनाव जो है जितना धरातल पे लड़ा जाता है उतना ही दिमागों में लड़ा जाता है।
हम्म।
तो वो जो दिमागी स्थिति है, आपने वहां पे अटैक किया है Congress ने, और उससे क्या है कि जो हौसला बना है BJP का जो बन रहा था उसको डैमेज किया, उसको तोड़ा है। तो पहला तो ये है कि यही नुकसान हो गया बहुत बड़ा।
ए, एक चीज मैं दर्शकों तो पहले ही कह दूं कि जिस तरीके से Congress छोड़ के जब वो गए थे, जब Congress वाले लोगों के भी यही बयान थे कि भाई इसका हाथ पल्ला कुछ नहीं है, गया तो गया।
हम्म। हम्म। हम्म।
अब उस टाइम पे BJP इसने खूब बुना रही थी कि इतना बड़ा नेता है, दलित नेता है, और वो बी, BJP में शामिल होया है, को, Congress से निकला, दो तीन जगह और गया और फिर BJP में आया, तो बहुत बड़ा प्लस पॉइंट है, Congress पे आ भी हैं। अब वो जब वापस Congress में आए हैं तो Congress वाले उसको बहुत बड़ा प्लस पॉइंट बता रहे हैं जो समर्थक हैं, और BJP वाले फिर वो Congress वाली भाषा यूज कर रहे हैं कि इसका हाथ पल्ला कुछ ना था, सिरसा वाला चुनाव भी मतलब ये हार गए थे। तो वो जो चीज़ आपने बात कही है,
राजनीतिक बयानबाजी अलग चीज होती है।
हम्म।
जब आपकी पार्टी से कोई नेता जाता है तो आपको यही कहना होता है कि इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा, और जब आपकी पार्टी में कोई नेता आता है तो आपको यही कहना होता है कि भाई बहुत बड़ा नेता हमारी पार्टी में आ गया और अब तो बहुत इसका फायदा होगा, ऐसा कहा जाता है।
हम्म। हम्म।
ये राजनीतिक बयानबाजी है। हकीकत जो है वो ये है कि एक तो सत्रह सीटें जो रिजर्व सीटें हैं उन सब पे Ashok Tanwar का असर पड़ेगा उनके जाने से।
रिजर्व्ड हैं, शेड्यूल कास्ट की हैं,
Congress में जाने से Congress को फायदा होगा उन सत्रह की सत्रह सीटों पे। इसके अलावा खासतौर पे सिरसा के इलाके में और सिरसा के बाहर भी मेरे को इतना तो जानकारी है, हम फील्ड में घूमते हैं, हर विधानसभा सीट पे एक छोटा ही नंबर होगा, लेकिन अदर कम्युनिटीज का भी एक नंबर ऐसा है जो Ashok Tanwar के प्रति डेडिकेटेड है।
हम्म। हम्म।
Ashok Tanwar अपनी पार्टी बनाएगा तो वो उस पार्टी में जाएंगे, वो BJP में जाएगा तो वो BJP में जाएंगे, वो Congress में जाएगा तो वो Congress में जाएंगे।
तो भी जाएंगे वो, तो भी साथ जाएंगे,
उनके लिए इससे कोई मतलब नहीं है कि पार्टी कौन सी अच्छी है कौन सी खराब है, उनके लिए ये है कि Ashok Tanwar कहाँ जाएगा।
भले
तो ऐसे जो नेता होते हैं वो लगातार haryana Congress के अध्यक्ष रहे हैं, एनएसयूआई के नेशनल प्रेसिडेंट रहे हैं, युवा Congress के नेशनल प्रेसिडेंट रहे हैं, जेएनयू के पढ़े लिखे हैं।
हम्म।
तो मतलब एक कमाई उन्होंने पिछले साल, सालों में इतनी तो कर रखी है कि हर विधानसभा में उनके पास एक नंबर है जो उनके फॉलोवर्स हैं। और फॉलोवर अगर, अ, कुछ लोग हैं तो वो फिर अपने को मल्टीप्लाई करते हैं वोटिंग के समय पे।
रिश्तेदार भी हुए हैं उनके, यार दोस्त भी हुए हैं। बिल्कुल।
बिल्कुल बिल्कुल, तो वो फायदा भी Congress को मिलेगा। तो और सबसे बड़ी बात यह है कि मानसिक फायदा जो है वो फायदा बिल्कुल मिलने जा रहा है।
बिल्कुल, तो Ashok Tanwar की एंट्री पे ये चर्चा थी कि Congress में एंट्री के बाद BJP ने कितना नुकसान और Congress ने कितना फायदा होने वाला है। जैसा कि अविनाश जी ने बताया है कि भले ही उनकी गठड़ी जो है उसमें वजन कम हो, लेकिन उनके पास भी अपनी गठड़ी पूरे haryana में है, ना सिर्फ सिरसा के आसपास की, ना सिर्फ रिजर्व्ड सीटों की बात करें, बल्कि दूसरी जो सीटें हैं जनरल कैटेगरी की हैं उनमें भी उनके पास एक जो सपोर्ट के लिए जो उनके समर्थक जो हैं उनकी एक गिनती है जरूर, जो उनके साथ कहीं भी वो जाएंगे तो वो उनके साथ जावे है। तो इस बार के चुनाव में जो ये मास्टर स्ट्रोक RAHUL GANDHI ने खेला है Ashok Tanwar की दोबारा एंट्री करके, उस पर हमारी बातचीत तो आप लोगों ने सुनी है, लेकिन आप लोग अपनी राय भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और क्योंकि चुनाव कल होने वाला है तो आज ये जितनी राय आप दे पाओगे अपने अपने हलकों से कि आपके आसपास से कुछ नतीजे इस तरीके के दिखे हो जो अशोक के आने के बाद कुछ मन बदला है, वो हम तक पहुंचाएंगे। तो आखिरी जो निचोड़ है चुनाव के बाद का, उस वीडियो में हम अच्छे से आकलन लगा पाएंगे। और कल चुनाव के बाद जो रुझान जिस तरीके के जिस पार्टी के बनेंगे उस पर एक वीडियो में अगली बार फिर मिलेंगे हम। तब तक के लिए राम राम, नमस्कार।
नमस्कार।